दो मिट में स्टार्ट कर रहा हूं यह झाल कर दो प्रैक्टिस के सिरे आप लोगी अब प्रैक्टिस के सरे दर ने तो प्रैक्टिस करी देखें किस किसे ने प्रैक्टिस करी दियों मिष्टी ने करी मिष्टी आप वोकां सिर्फ में आगे थे ईए सो थी है ठीक है पुरिंण न अल्जी भिया है फैंड कुछ तोड़े गलत है मतलब कुछ अनलेसिस गलत है सागर ने बेजा था मिरे को सागर का एक एनलेसिस ठीक है महक के एनलेसिस ठीक थे इशिदा के ठीक थे भूमी का के भी ठीक थे ठीक अब धंग से सुनना इसी टॉपिक को मैं थोड़ा सा फॉर्दर ले चल रहा हूं फिर आज हम सीखेंगे कि हम स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं स्टॉप लॉस हो तो क्या है ठीक है ना देखते रहे ना सामने कि मैं कहा रहा हो पीटा कल मैंने आपको दो स्टॉक्स स्टिये थे मैंने ब holiness तो अगर यह लगाते तो आज अक्रास आपको प्रॉसित होता लक्ष्ब अब ज़रा हमने जो कॉंसट पीढ़ा है उसकी क्या चल रहा आदा उसके की बात करूं न तो resistance यहाँ पर आएगा इसका ठिके पर घखाई जा रहा रहा है ऑंट करने की कोशिश करिया उसने है ना बट ब्रेक कर नहीं पाया एक्चली में देखो फिर से वो नीचे आके ही क्लोज हुआ है देखो यहां नीचे क्लोज हुआ है समझ रहे मेरी बात को ठीक तो उसको हम कंसीडर नहीं कर रहें अगर एकाद ऐसा किसी ताइम किसी भी पॉलिटिकुलर डे ब्रेक करने ही कोशिश करे मट हो नहीं पाया तो उसकों कंसीडर नहीं करते हैं तो हमारी जो रिजिस्टेंज से वो यही एग्र ही है कि यहां से इपर नहीं जा पारहां बात करो मैं बात कर लो सपोर्ट की तो सपोर्ट हमारा यहाँ पर आ रहाँ है शैक घड़ा अब इसके और्लिज मेरा हो गया टार्गेट तो टार्गेट मेरा आ रए था 523 मुझे बताओ क्या यह अचीव हुआ हाय आना हा या ना जबत दो क्या यह तार्गेट अचीव हुआ है हाय या अब यह टार्गेट अचीव कर दिया तो अच्छा गासा मार्जिन मिलता मानलो अगर कोई इसके अंदर एंट्री भी लेता है से स्टॉक के अंदर ठीके कब लेता मैं मान रहा हूं कि चलो 20 में को ले लेते क्यों 20 में को कैसे चलता है जिसी कट्वरें लेता की शेँस को मार्जिन मिलता कम से कम सोर्के का मार्जिन मिलता उसको समझाओ मेरी बात को Engine इस यह वेड़ेत्र आपका के अच्छा मार्जिन अपने लॉस को मिनिमाईफ कर सकता और अपनेवाउस को माक्सिमाईज बेनक्याइंच suis यह जो मूव है सारी बात अच्छी है कि अभी तो देखो मार्केट ग्रो कर रहा है बुलिश है अभी तो मार्केट ऐसा जल रहा है किसी भी स्टॉक ते अंदर पैसा लगाओ एक महीने होल्ड करकर रखो स्टॉक को प्रॉफिटेबल ही रहोगे ठीक है इस टाइम तो मार्केट ऐसा जल रहा है बट मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूं बहुत है हम हमेशा अप्वर्ड साइड देखते हैं क्या देखते हैं अप्वर्ड साइड हमें बीटर थोड़ डाउनवर्ड साइड भी देखना पड़ेगा डाउनवर्ड साइड का मतलब क्या कि बीटर ब्रेक आउट अगर हो गया तो जरूरी नहीं है ठीक है ऐसा कोई हाड और फास्ट टूल नहीं होता कि मार्केट इस रूल को फॉलो कर रहेगा यह जो रूल मैं अगर आपको बता ठीक हैं तो अगर नीचे जा एथ तो हम क्या करें क्योंकि हमने तो पढ़ाए कि breakout केडल होगा है तो हम अपना टार्गेंट सेट करेंगे टार्गेट सेट करने के जब भी हम कोई trade लेते हैं ठीक है ध्यान रखना पहले बता रहा हूं जब भी हम कोई अपने trade लेते हैं तो बीटा हम stop loss mark करके चलते हैं अब यह stop loss होते क्या है बीटा stop loss एक certain price level होता है कि मैं expect करके चलता हूं कि अगर इस particular price level को hit कर गया तो मैं अपना stock बेच दूँगा इससे सबसे लास क्लास में बताऊंगा है कि हम आॉर्ड कैसे प्लेस करते हैं क्या होता है उसका प्राइज नीचे चलता रहा जाता रहा जाता रहा जाता रहा जाता के लिए हमें stop losses लगाने पड़ते हैं समझरे मेरी बात हम दोनों एंड को देखके चल रहें downward and forward समझरे मेरी बात को ठीक है तो backward forward downward upward सब चीजें को अध्यान रखना पड़ेगा तो आज हम सीखेंगे कि हम stop loss कैसे mark करते हैं ठीक है लिखना है तो लिख भी सकते हो ठीक है otherwise आप मेरी बातों को दर ढंग से सुनना ठीक है मैं कह रहा हूं बेटा हमने target तो भले ही सेट कर दिया देख हमने target क्या सेट कर दिया कि यहां लिख खुट दिखा रहा हूंगा आपको तारगेट जो हमने सेट करहा है कितना है हमारे टारगेट फाइफ ट्विंटी थ्री जो की अल्री अचीव होग चुका है हमारा 523 तो यह तो हमारा आइए हमारा टारगेट था इस तरीक है है कि किस तरीके से मैं present कर रहा हूँ ठीक है जितने अच्छे आपके presentation होगे उतना अच्छा आपका analysis होगा यह बात ध्यान रखना आज मैंने target तो set कर दिए target मैंने कब set कर रहा होगा जिस दिन ये breakout होगा डंक से सुनना practically समझना बातों को ठीक जिस दिन यह breakout candle अकर होई होगी 20 में को तो मैंने क्या करा होगा मैंने analysis करा होगा कि मेरे resistance ब्रेक हो गई अब मैं target set करते हो market अब जाएगा stock अब जाएगा है ना तो मैंने target set कर दियोगा तो बीटा आपको stop loss भी mark करके चलना है अब आप सोचरेंगे सर यह stop loss हम किस basis पर mark करें कौन सा प्राइज लेवल होना चाहिए जिसको हम अपने stop loss माने तो बीटा जरे डंग से सुनना bottom of the breakout candle क्या बोला मैंने bottom of the breakout candle यह दिख रही है यह कौन सी candle है नाम बता इसका breakout candle वाइट ब्रेकाउट दॉट कांडल क्यों यह ब्रेकाउट कंडल क्यों कोई रसे रिजिस्टेंस रेकुए है वेरी वेरी ब्रेसेंस को ब्रेक कर रहा है इसने ठेक तो यह breakout candle है अब मैं किरो इसका bottom किया है जर्ण मुझे बताओ bottom तो बिल्कुल यहीं है यह रहा दिख रहा है आपको यह यह बॉल्टम इस पर देख लो lowest कैंगे जर्ण मुझे बताओ लोईस्ट को है 447 के मज़े बता दर उपर जाके देख लो नहीं यहां पे यहां पर चेक करना है यहां पर दिख रहा है अब जर चेक करो जाके कितना है लोईस्ट कितना है 447 तो इधर में गया टेक्स्ट में मैंने लिखा मेरा स्टॉप लॉस्ट एसल बोलते हैं शॉर्ट में ठीक है मेरा स्टॉप लॉस है 447 ठीक है कितना है मेरा 447 यहां पर मैं अपना स्टॉप लॉस्ट मांक कर दूँगा समझ में आ गई बात ठीक है अब इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा अगर शेर का प्राइज 447 चला गया मार्केट में ड्यूरिंग दी डे ठीक है ना ड्यूरिंग दी डे सब्सक्राइब कि अपनी अलग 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 स्वे में सब्सक्राइग certain the यहां पर आएगा ठीक है यहीं कहीं आएगा तो यह हमारे stop loss हो गया clear है समझ मैं एनलिसिस जी विया very good अब मैं आपको एक चीज और दिखाना चाहता हूँ थोड़ा economic times पढ़ा करो क्यों कह रहा हूँ और कौन सेक्शन पढ़ना है वही बता दो यह सारी चीज़े पता होने चाहिए रिसोर्स की देखो economic times खोला कि दिख रहा है सामने अपने खोला तो यहां देखो market की news आती है देखो सामने देखो जल्दी यहां देख रहा है market ठीक market में रिकॉस में जा रिकॉस दिख रहे है रिकॉस में जाने के बाद यह जो रिकॉस का कॉलम है आपका यह आपको market के बारे में world information देता है पूरी information even market भी देता है market ब्रबरिब के होती है कि कौन से स्टॉक का प्रैस बड़ेगा कौन से बने स्टॉक कश कबस कम होगा अपने एनलेसिस इनकी इनफरमेशन होती यह ठीके ना जैसे अलग मोह स्टी लालोषवाल है ठीक है जितने ही ब्रोकरिगbab होती है वो क्या करती है वह अपने अटको इन्कन सब्सक्राइब करती है उसके basis पर वो अपने टार्गेट करती बएधिश करती है तो यहां पर उनकी नियूस भी आती है उनको रीडाऊट कर अग्र मिडिखो यहां पर दिखू होगी अपनी एनलेसिस के Bases पे रता है और व्लकुल ऻ। करने के बाद जोंकी emission करो हम क्या कर सकते हैं हम पैसे लगा सकते हैं तो अपनी अनलेसिस को वेरिफाइब भी करा करो अरे समझे में क्या बोल रहा हूं अब जैसे यहां पर लेते हम महानगर गैस लिमिटेट दवेरा महानगर गैस लिमिटेट एम जी एल भी बोल चकते हैं इसको चलो हुई कुछ दिख रहा है बता हुई कुछ दिख रहा है इसके इंदर यह सब छोड़ दो यह तो ओल्ड अनलेसिस हैं अब हम किस पे रहेंगे support and resistance ठीक है target और stop losses पे पहले उसको अच्छे से mark करना सीखो तब मैं further analysis पर जाओंगा फिर हम देखेंगे मार्क नहीं कर जा रहा ठीक है और कुछ प्रैक्टिस ही नहीं कर रहे है पहले बदा दू मैं प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तो यह कुछ नहीं आना जीरो आप लोग करु कि अंसॉलिडेशन में एकन्सॉलिडेशन फेज में कि अरे बोल दो गई सर्माते बहुत आपलो कि अब इसने पेले दो सपोर्ड था दिख रहा है यह था सपोर्ड है ना अब ते कि लिए बन चुक का है ये थे यह पिर भी मैं चलो प्रीवे सपोर्टों ये इसको लेके चल रहा हूं ठीक है ने बलगशे नोगता हुए ठीक है उसके बाद resistance बताओ कितनी चल रही है रेस्टेंस लगबग यहां चल रही है यह रेस्टेंस इसके लगबग दिख रही है इससे उपर तू नहीं जा रहा है ना चलो बटाव टार्गेट प्राइस बताओ चलो जल दीचे टार्गेट प्रैस का आएगा इसका बता अवह टार्गेट प्राइस क्या स्का अरे क्या इसका डाम से दोनु का डिफरेंस देखो न मैंने सामने दे रखा यह दोनु का डिफरेंस नीकाल के आड अन करो क्या तू थर्टी ना आएगा भाई मैं उसका रिंज तू थर्टी चेक करते हैं चलो बी बताव 231 और चेक करेंगा यह आ रहाए आपका 14 1474 टारगेट प्राईज आ रहा है ठीक है कि ना रहा है 1474 ठीक है इदर बार चेक करते हैं इन्हों किस बेसलिवे स time इनका आ यह है माहानगर का 300 अवर उनका टारगरट पर इस कितना अ सब्सक्राइब यह क्षाइबरं क्या विच्व्प इतना ज्यार है क्या है आद्द吗 जटी होते हैं यहां जाला इसको रेवाइस करें वह छैक करते हैं मैं जब इसको नीचे है है तो हमारा टर्गेट पद रहा है हमारे टार्गेट लगबग 1100 आरा है कितना रहा है 145 पर्रेखेट रियोफ्स्टिक क्या है कैसी हoba टार्डेट से कि क There inks जिस दिन यह अपने रेस्टेंस ब्रेक करेगा तो हमें लगता है लगबग 1400 के आराउंड तक जाएगा और यह लोग क्या बोल रहे हैं यह लोग कह रहे हैं कि इनका जाएगा 300 तो इनका अपने अनलेसिस है ठीक है समझ में आरी बात इसको भी रीड करा करो आप इनका अनलेस अंदर वो पूरा complete analysis करते अभी जो मेरा analysis जो मैंने आपको बताया है यह हमारा analysis सिर्फ एक ही method पर बेज़ेद है that is support and resistance किस पर बेज़ेद है support and resistance पर और भी method होते हैं मेरे को यहाँ पर और भी चीज़े दिख रही हैं मेरे को यहाँ पर head and shoulder pattern भी दिख रहा है जल्दी से ब सकते हैं, अभी कया हमेंumuz stop-loss decide कर सकते हैं जल्दी बिताओ है है अभी ब्रेक यृट लएक अभी ब्रेक आउटumbling नहीं थ rif जब तक ब्रेक अचरा अभी यहाओ आए creating तर फोसा व्यां इन्ट्री लेंगे तभी तो प्लोस माग करेंगे समझेर मेरी बात को और जबाए और बी लेते हैं को इस टॉक बताओ आप लोग पी एन बी हाउजिंग फिनैंस लें पी एन बी हाउजिंग फिनैंस सब्सक्राइब बताओ सपोर्ट रेजिस्टेंज दिख रही है अरे बही बताओ सपोर्ट दिख रहा है तो यह हमारी रेजिस्टेंस यह हमारा सपोर्ट है क्लियर और बताओ और कौन सब्सक्राइब बिटे स्टॉक आइडेंटिफाइगर करके रखा करो इन्फोसिस का दिखना है इन्फी हां जुए जैसे मैंने यहां पे पैटन होता है डबल बॉटम पैटन मनता है तेकर यह मार्क कर रखा है मैंने यह सारे पैटन्स आएंगे बाद में पढ़ाऊंगा मैं पैटन्स सकर्ण अब हम क्योंकि बेसिक कॉंसेट पढ़ रही डाट विसर्पोर्ट स्टॉप्ल स्माक करना सीख रहे हैसं सबसे इंप्स्यम्पॉर्टन्स होता स्टॉप्लो स्माक करते बहुत सो लोग से कर लेता है इस judges c आपको इक बात और बता ढ़ा रहे है जो आपको आपभी चार्ट पढ़ा रहा हूं एली बेसे पर पढ़ा रहा हूं हर दिन triangle इसको हम वीक्री बेसेस पर भी पढ़ते हैं एक sint को भी ले जा सकते हैं मिनटर को सकते हैं अच्छा है जो बहुत लोग इंट्राडेर करते हैं सेम डेह हम उसको बेच देंगे तो इंत्रेजै बेच्ट के अंदर रिली चार्ट को yan एक हैं सबसे पहला काम ही ही होता है कि आपको ये साइड करना है कि आप किस थाइब की ट्रेड़र हो कि आप intraday trader हो पहले मैं बता दो intraday trading पर घुसना ही नहीं है अभी ठीक है क्यों demotivate हो जाओगे profit earn करना is not a simple task in intraday trading तो पहले positional में आओ पोदिशनल जिसको हम swing trading भी बोलते हैं उसके अंदर आओगे swing trading के अंदर तो आपको profit होना start होगा तब आप मोटिवेट होगा उसके बाद दीरे-दीरे कभी आपको intraday में आना है तो आओ बहुत सो लोग intraday करते हैं बहुत सो लोग intraday करते ही नहीं है ठीक है अपनी suitability आप मैं weekly भी कर सकता हूं उसको जो मैंने weekly कर दिया तो इस बार आप जो candle बन रही है ना यह एक कैंडल यह किसको describe कर रही है पूरे हफते को describe कर रही है यह पूरे हफते का movement दिखा रही है समझेरे मेरी बात ठीक आप supposedly मैंने इसको किस पर कर दिया मैंने month में तो अब एक candle जो बन मैंने एक घंटे का कर दिया तो अब मेरे को हर घंटे का movement हर घंटे का movement पर चलेगा सवा नौ बजे जब मार्केट ओपन हुआ साड़े तीन मिज़े जो मार्केट बंद हो बीच में जितने भी घंटा है हर घंटे का इसके अंदर आपके बस record है तो यहां पर एक candle किसको describe कर यह एक candle एक घंटे को describe कर रही है देखो नीचे देखो नीचे लिखा 10 बजे नीचे देखो लिखा है ताइम देखो उसके बाद देखो कि उसके आदेखो क्या लिखा है बताओ नीचे यहां तो अब एक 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 गंटे को describe कर रहे है यहां पर ठीक है बट हम अभी जो चार्ट अनेलिसिस कर रहे है वो डेली बेसिस बेंगर रहे है यही सबसे convenient option है और बेस्ट है यह ट्रेडिंग बेस्ट इंट्र डेट ट्रेडिंग में जो गुज जाता है उसकी जिंदगी ख करना है लाइफ निरेती परसनल लाइफ खतम हो जाती है उसके अंदर बट स्विंग ट्रेडिंग के अंदर पोडिशनल ट्रेडिंग के अंदर आप अराम से इन्वेस्ट करो टार्गेट सेट करके रखो ठीक है टार्गेट अचीव होगा अपने आप स्टॉक आपका के काउट और डला ढाठी है तो जरूरी कि ब्रेक आउट यहां गेडाउं चेंड़ पी तो आ सकती है वाल्यियू ब्रेक डाउन ल्ट आवेस्लिव डरेक डाफ़ेगडून आती है तो हम क्या करते हैं तो वो टार्गेट वपर सेट पर निचे सेट करते सब्सक्राइब बात को मैं क्या क्या रहा हूं माल एक सेकंड रूखो रहा हूं कैंडल बना के बताऊं कि है इसको पेन का है यार कि में गया है कि देखो सामने देखो कैंड Pastor माल यहां पर कल एक ऐसे एक ऐसे कैंडल बन जाती नीची कि तरह जिसने सपोर्ट को क्या घर दिया ब्रेक कर दिया यह केंड़ बन गई ठीक है ना अब क्या करेंगे अब हम टारगेट उपठ ना सेट करके हम टारगेट उपर खेट कर रहे थे यह जो डिफरेंस यह jadi आपको पदा चल गया कि स्टॉक का प्राइस कहा तक जा सकता है नीचे 1100 तक जा सकता है ठीक है अब दूबती नाओ में क्या कोई इंसान पैसे कमा सकता है हां कमा सकते हो अगर आप डील करते हो फीचर्स और यह बात ध्यान रखना अगर आप किसमें डील कर वें फीचर्स और ऑप्शन के अंदर तो आप जो स्टॉक का प्राइस डाउन जारे पैसे कमा सकते हो बट मैं बात कर रहा हूं एक्वीटी की ठीक है इसलिए मैंने ब्रेकडाउन नहीं बताया आपको एक्वीटी की जब ह अपने लॉसस मिनिमाईज कर सकते हो समझ में आगई बहूत अगर आप एक्वीटी मार्केट के अंदर डील कर रहे हो ठीक है तो आपके बाद सिर्फ एक औप्शन है एक्वीटी मार्केट के अंदर यू कीन मिनिमाईज यू लॉसस बट मैं बात कर रहा हूं फ्यूचरे ज से अब गई मोहीन समझ में आ गया को तो जो हम का सेट och रही है तो उपर वह टारगेट आज सेट कर देंगे नीचे सट कर देंगे शाफ की मैं आप में लुड़ी यह भी मैं और पूछ है कि और आउट पूछ है बेटा पूछो डाउट्स नहीं पूछोगे तो कुछ नहीं होगा डाउट्स तो पूछने पड़ेंगे भीया हाँ तो मेरे में क्या हुआ कि मैं डिफरेंस निकाल पारा इनका जो अब मेरे पास अच्छा कोशन आया है बहुत दिरवाद यह बात जो है ना यह बात डिपेंड करती है प्रैक्टिस पे ठीक है जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करके आओगे थीक है जैसे मैंने साम professionals दिया है उतने ज़ f3 यहां पे गसे का डितर तो जैंगे ना वह सوسकने इस तो तुम दिखो कि तुम टाइम फ्रेंमस ना पीछे चले गए यह हर जो एक candle है वो हर एक दिन को describe कर रही है तो अगर यहाँ साथ candle होई यहाँ साथ candle होई यहाँ साथ candle होई एक महीना तो यहाँ पर निकल गया तुमारा फिर एक महीना दो महीने तुमारे यहाँ निकल गया ऐसे समझे मेरी बात तो इतना पीछे जाने से कोई फाइदा नह कटानाट अपर आप सपोर्ट और कि उचाँ गयंगे तह को यह ज्ना वी मेंग कि पफॉर्ट्टीए अजिया था पॉय संतरल। मियसाव में देखने के तुम्हें पीछे कितना सहिंट मैं भून तो मैं सोचूं कि भाई आप देखो पहले अगर मैं जाओं तो इहां लगाऊंगा फिर मैं यह था सब यह था सपोर्ट ठीक है और यह था रेजिस्टेंस लो यह थी रेजिस्टेंस इसके बीच में ट्रैवल कर रहा था बड़ेगों यहां ब्रेक आउट हुआ यहां ब्रेक ऐसे बादारे वह समय कर देट से नवारे इनْमें सब्सक्राइब करण करा चले थैसरित अब तक अब तक का अब सब्सक्राइबाइस इंके बीच का डिफरेंस जो साइड में ग्राफ चल रहा है ना? इनके बीच का difference उतना ही ऊपर कैसे mark करूँ मतलब ये ऐसे mark करने का तरीका पूछ रहो या फिर वो पूछ रहो ये बीच के लिए difference होता है ये ऊपर ले जाओ बस यहाँ पर उसका मैंने पीछे logic भी बताया actually range होती है कि इतना ही move करेगा जितनी उसकी रेंज है अच्छा यहां समय यह यहां पर मैंने आपकर कर दिया यह target होगा सागर मेरा सागर इन resistance सपोर्ट की बीच का difference होता है न वहीं आपका टार्गेट होता है ब्रेक डाउन में भी नीचे ब्रेकडाउन में नीचे आएगा नीचे वाली बात वह आपके लिए relevant नहीं है ठीक है relevant तब होती जब आपने stock hold कर रखा होता और stock hold करने के बाद stock एक range में घूम रहा और range में घूमने के बाद उसने breakdown दे दिया तो बेच दोसको इससे पहले के losses बड़े आपके तो विक्वीटी में आपको फायदा है बट futures and options के अंदर आप उस पर पैसा कमा सकते हो ठीक है वह कैसे वह बाद में futures and options बाभी तो बहुत ही basic चल रहा है बहुत ही basic ठीक है इतनी बाद समझ में आ गई कोई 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 और स्टॉक बता जल्दी क्या है अब आज नहीं है है इस पर बोलो माइक पर और मियुक्त तान है किसी को समझ में है क्या बोल रहा है है यह बोल रहा है मुथूट फाइनेंस थोड़ा साब बोल लिया करो ब्लुटूथ ब्लुटूथ फाइनेंस हाँ बताओ यहाँ दो क्लेरली एक रेंज दिख रही है क्लेरली और मैं अभी आपसे बोलूँगा कभी भी अगर अभी तो देखो डिजिजन लेना मत इंवेस्मेंट क्योंकि आपने कुछ पढ़ा नहीं है यह तो बहुत बेसिक वैसी चल रहे है जिब टेखनीकल एनलसिस खतम करूंगा तब सोचना कुछ थोड़ा स्टार्ट करना इंवेस्ट करना और हमेशा स्टार्ट करना बहुत बेसिक स्टॉक से हजार रुपे से उपर वाले स्टॉक पर तो जा नहीं मत कभी भी अभी फॉर टाइम बिंग ठीक है क्योंकि हजार से उपर जाओगे क्यापिटल जादा लगेगी आप मान लोग कि कोई उसका एक शेर का प्राइज हजार रुपे है तो अगर मैं दस शेर भी खर देना दस जार रुपे तो लगी रहे है उसके अंदर ठीक है तो यह है इसू तो जितने कम कोशिश करो के जो स् ठीक है ताकि आपको थोड़ा एक मोटिवेशन है आपको पहले मार्केट के इंटेस्टांडिंग मेले मार्केट कैसे मूव करता है बड़े-बड़े स्टॉक पर तो कुछ नहीं है ऐसे तो MRF का स्टॉक देखके लो देखो MRF का स्टॉक का प्राइस लो देखो बताओ कितने का एक शेर इसका बताओ जल्दी तो कोशिच पहले यह करनी है कि आपको बहुत बेसिक स्टॉक से स्टार्ट करना है ठीक है आइडेंटीफाइब करो कि कम वैल्यू वाले स्टॉक कौन से हैं जैसे यह है हमार सामने भारत फार्ज दको लगबग साड़े 600 sekarang का स्टॉक है और आज याज में नौ रुपे का मॉव्मेटन दिया है अप्वर्ड प्रॉपे div वैल्यादी वैल्यू वाल्यूवल स्टॉक पकड़ो सिंट में इस फोड़ा साफ करो ठीक है और अभी इन्वेस्ट नहीं करना बिल्कुल भी जब तक यह व्याज कतम नहीं होता ठीक है उसके बाद हाँ धीरे-धीरे जो मैंने पढ़ाया आपको उसके बेसिस पे उसके बेसिस पे आप अपने कॉंसेप्ट से प्लाय करना स्टार्ट करो ठीक है चलो इसको जब ए मेरे सपोर्ट यहां दिया है यहां मेरे क्लेर्ली देख रहा है अब आतकि सर आपको कैसे पता थ्यूंस करता पके इन्वेस्मेंट डिसीजिन पर रहो क्लेर ंंत कितनी बार कृशन गर यहां अब मैं तोड़ा टाइम फ्रेम और बड़ा दूं तो फिर मैं यहां पर आजाओंगा हाँ यार चलो ठीक है ठीक यह डिपेंड करता आपके टाइम फ्रेम पर तो आज आपको करनाए आपको Candles find करनी है जो breakdown दे रही है और breakout दे रही है उसके बाद मेरेको stop loss कैसे Mark करते हैं बता बहुए bottom of the breakout candle breakout candle का bottom bottom of the breakout candle is your stop loss must be your stop loss ठीक है तो दो चीज़े target और stop loss मेरेको तो मार्क करके भेजने है हैं तो स्टॉक डोनगा ठीक़े कद ऎंधिति फा fox भी से तो स्व्ट Сबॉड और गांग क्लासनी मिलेगी इसको डुस्टॉक मेरे पास चाहिए मेरे को आज ठीक है दो स्टॉक के नाम मैं भीज़ेंगे ठीक है एक बार मेरे को यह बता दो मेरे को नहीं जूम-इन करने में प्रॉब्लम होती है जैसे आपकी में बहुत क्लियरली विजबल हो रहा है मेरे को जूम-इन नहीं हो पारा पता में किसके अपरेट क हो जाएगा देखो यहां पर जाके इसको पगड़के आप ऐसे उपर नीचे करोगे ना तो पहली वाद एक तो चेंज यह जाते हैं यह जूम-इन तो मैं आपने यहां पर टू-फिंगर से कर लेता हो स्क्रोल करके देखो जूम-इन-जूम-आउट हो जाता है बहुत ईज यहां